और चलिए बुलेटिन में आगे बढ़ते हैं महाराष्ट्र के चुनावी महासमर से जुड़े एक बड़े अपडेट के साथ, क्योंकि बीजेपी ने केंद्रीय मंत्री नारायण राणे को लोकसभा चुनाव के लिए टिकट दिया है। नारायण राणे को महाराष्ट्र की रत्नागिरी सिंधुदुर्ग सीट से उम्मीदवार बनाया गया है। नारायण राणे को बीजेपी ने टिकट दिया है रत्नागिरी सिंधुदुर्ग सीट से, और नारायण राणे को बीजेपी की तरफ से जो टिकट दिया गया है, बीजेपी ने उन्हें उम्मीदवार बनाया है। नारायण राणे रत्नागिरी सिंधुदुर्ग सीट से बीजेपी के उम्मीदवार होंगे और इस मामले में बीजेपी की तरफ से ऐलान किया गया है। बीजेपी ने अपनी एक और लिस्ट जारी की है जिसमें एक बड़ा नाम महाराष्ट्र की राजनीति के हिसाब से नारायण राणे का है। और चलिए, महाराष्ट्र में नारायण राणे को तो टिकट मिल गया, लेकिन साथ ही आज नजरें जो हैं वो बारामती सीट पर लगी हुई हैं, क्योंकि बारामती वो सीट जहां से शरद पवार कई बार संसद में पहुंचे। शरद पवार का गढ़ माना जाता है बारामती की सीट, और जहां इस बार मुकाबला परिवार के ही बीच है। एन सी पी शरद चंद्र पवार की गुट से उम्मीदवार हैं सुप्रिया सुले, जो कि शरद पवार की बेटी हैं। वो आज अपना नामांकन दाखिल करेंगी और इसी सीट पर उन्हें चुनौती दे रही है राज्य के डिप्टी सी एम अजित पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार। वो भी आज ही अपना नामांकन दाखिल करने जा रही हैं। और सुप्रिया सुले और सुनेत्रा पवार दोनों रिश्तेदार हैं, ननंद भाभी का दोनों के बीच में रिश्तेदार रिश्ता है और दोनों आज ही के दिन अपना नामांकन दाखिल करेंगे। तो आज का दिन एन सी पी के दोनों गुटों के लिए शक्ति प्रदर्शन का दिन है, जहां सुप्रिया सुले के साथ साथ एन सी पी भी शरद पवार गुट के अलावा महाविकास अघाड़ी के नेता भी मौजूद रहेंगे। तो वहीं दूसरी तरफ सुनेत्रा पवार के साथ एन सी पी अजित पवार गुट के नेता, बीजेपी और शिवसेना शिंदे गुट के नेता मौजूद रहेंगे। तो यहां पर केवल परिवार का ही टकराव देखने को नहीं मिल रहा है, बल्कि दोनों गठबंधनों का भी टकराव देखने को मिल रहा है। और जिस तरीके से यहां पर परिवार की टूट हुई, उसके भी दोनों धड़े देखने को मिलेंगे।
लेकिन मेरे खिलाफ तो देश के सारे ही खड़े हुए, वही तो कह रहे हैं, पूरा देश के जो विरोधी है वो सारे मेरे खिलाफ वो एक हो ही चुके। मैं देखूं, मैंने तो <clears throat> स्त्री भ्रूण हत्या के खिलाफ सबसे बड़ा आंदोलन मैंने ही छेड़ा था, क्योंकि स्त्री भ्रूण हत्या इस राज्य में बढ़ रही थी। उससे पहले मैंने एक बड़ी पदयात्रा की थी और हर बेटी इस देश में जो पैदा होती है उसके खिलाफ जो हो रहा है इस देश में वो कहीं रुकना चाहिए।
आज मेरे लिए बड़ा दिन है। मैं फॉर्म भरने जा रही जा रही हूँ, इसलिए भगवान के पास हम आए थे, प्रार्थना की, उन उनका आशीर्वाद लिया, सबकी सेवा के लिए उनका आशीर्वाद मांगा और जीत के लिए भी आशीर्वाद मांगा कि वो सब भगवान के पास आशीर्वाद मांगने के लिए आते हैं।
तो दगड़ू शेठ मंदिर के अंदर अजित पवार के साथ में पूजा करने पहुंची थी सुनेत्रा पवार और उनको आपने सुना, उन्होंने कहा कि मैं नामांकन दाखिल करने से पहले भगवान का आशीर्वाद लेने आई थी। लेकिन बारामती की सीट का गणित क्या कहता है, जरा वो भी देख लीजिए, क्योंकि बारामती की सीट शुरू से ही एन सी पी शरद पवार गुट के लिए या एन सी पी के लिए अगर पुराने समय से देखें तो एक बड़ा गढ़ रहा है। और यहां मुकाबला है सुप्रिया सुले जो कि शरद पवार की बेटी हैं और वहीं सुनेत्रा पवार जो कि पवार परिवार से ही ताल्लुक रखती हैं, अजित पवार की पत्नी हैं और दोनों के बीच में ननंद और भाभी का रिश्ता है, यानी ननंद है सुनेत्रा पवार की सुप्रिया सुले और सुप्रिया सुले के लिए भाभी हैं सुनेत्रा पवार। तो दोनों के बीच में मुकाबला है, ये परिवार का मुकाबला है और परिवार के इस मुकाबले के अंदर बैटल ऑफ बारामती से इसीलिए कहा जा रहा है क्योंकि ये दोनों के लिए नाक की लड़ाई है। एन सी पी के अंदर जो टूट हुई उसमें अजित पवार अब एन डी ए के साथ हैं और सुप्रिया सुले दो हज़ार नौ से बारामती का प्रतिनिधित्व कर रही हैं। दो हज़ार उन्नीस में सुप्रिया ने बी जे पी उम्मीदवार को हराया था। तो बारामती के अंदर अब की बार टकराव, अब की बार जो टक्कर है वो पवार परिवार के बीच ही मानी जा रही है। सुप्रिया सुले ने दो हज़ार छह से दो हज़ार नौ तक महाराष्ट्र से राज्यसभा के सदस्य के तौर पर प्रतिनिधित्व किया और साथ ही जो राजनीतिक तौर पर अगर देखा जाए तो ये पूरे परिवार पवार परिवार का ही गुट गढ़ रहा है। सुनेत्रा पवार के पति अजित पवार महाराष्ट्र के डिप्टी सी एम हैं और इस पूरे इलाके को बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। सुनेत्रा पवार के भाई पद्म सिंह पाटिल महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री रह चुके हैं। तो राजनीतिक रूप से दोनों ही अपना कद और अपना जो पावर है वो दिखाने की कोशिश में यहां नजर आएंगे। सुनेत्रा के बेटे के पार्थ पवार भी राजनीति में है इस समय और वो भी जो है इस समय यहां प्रचार के मैदान में नजर आ रहे हैं। पार्थ पवार दो हज़ार उन्नीस का लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं। सुनेत्रा के बेटे पार्थ पवार दो हज़ार उन्नीस में लोकसभा का चुनाव हारे थे और यहां पर अब सुनेत्रा पवार जो है वो चुनावी चुनौती देती हुई नजर आएंगी सुप्रिया सुले को। तो सुप्रिया सुले क्या कह रही हैं इस पूरे चुनाव प्रचार को लेकर, वो भी आपको सुनवा रहे हैं। साथ ही सुनेत्रा पवार जो है वो पूजा करने पहुंची थी अजित पवार के साथ में दगड़ू शेठ मंदिर में, जो कि प्रसिद्ध मंदिर है, वहां पर उसकी तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं। तो देखिए तीन तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं बारामती के अंदर किस तरीके से ये दिलचस्प मुकाबला हो चुका है, क्योंकि ये ननंद भाभी का मुकाबला है, दोनों के बीच मुकाबला है और ये पवार परिवार परिवार का ही पावर ऑफ बैटल है, क्योंकि दोनों ही, चाहे सुप्रिया सुले हों चाहे सुनेत्रा पवार हों, दोनों ही एक ही परिवार से ताल्लुक रखती हैं। लेकिन परिवार में जो रिश्तों की खटास आई, जिस तरीके से राजनीतिक टूट हुई, उसके बाद अब दोनों अलग अलग खेमों में नजर आ रही हैं, ननंद और भाभी। तो सुप्रिया सुले आज अपना नामांकन दाखिल करेंगी और नामांकन आज सुनेत्रा पवार भी दाखिल करेंगी। दोनों तरफ से आज शक्ति प्रदर्शन हो रहा है और ये शक्ति प्रदर्शन केवल पवार परिवार का शक्ति प्रदर्शन नहीं है, बल्कि दोनों गुटों का भी शक्ति प्रदर्शन है, जो एन सी पी के दोनों गुट हैं। साथ साथ ये शक्ति प्रदर्शन एन डी ए गठबंधन और इंडिया गठबंधन का भी शक्ति प्रदर्शन है। दोनों की तरफ से यहां पर तमाम नेता अपने अपने प्रत्याशियों के समर्थन के अंदर उन्हें साथ देने के लिए नजर आएंगे। और यहां पर दो तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरीके से बारामती के बारामती में ननंद और भाभी के बीच हो रहा है मुकाबला।
Zee News.